नमस्ते बच्चों, बात ATHANNI KI के आगे की कहानी हम इस वीडियो में पढ़ेंगे और विस्तार से समझेंगे। रसीला सोचता रहा। बच्चों, इसके पहले यह होता है कि रसीला अपने मालिक बाबू जगत सिंह को रिश्वत के रूप में पाँच सौ रुपये लेते हुए सुन लेता है। सुनने के बाद अपने मित्र रमजान को बता देता है और रमजान रसीला की बात को सुनकर यह कहता है कि बस इतनी सी बात, हमारे शेख साहब तो उनके भी गुरु हैं। आज भी एक शिकार फंसा है, हजार से कम तय न होगा। तो रमजान की इस बात को सुनकर रसीला सोचता रहा, मेरे हाथ से सैकड़ों रुपए यानी कि लाखों रुपए निकल गए, पर धर्म न बिगड़ा, लेकिन मेरी ईमानदारी नहीं दूर हुई। एक एक आना भी उड़ाता तो काफी रकम जुड़ जाती, यानी कि उन लाखों रुपयों में से करोड़ों रुपयों की मैंने लेन देन की है। यानी कि बाबू जगत सिंह के, के पैसे किसी और को दिए होंगे और और से पैसे लाकर बाबू जगत सिंह को दिए होंगे। तो उनमें से अगर रसीला एक एक आना भी उड़ाता, यानी कि एक एक आना भी अपने पास रख लेता, तो काफी रकम हो जाती, यानी कि बहुत सारे पैसे उसके पास जुड़ जाते हैं, काफी रकम जुड़ जाती। इतने में इंजीनियर साहब ने उसे आवाज लगाई, रसीला दौड़कर पांच रुपए की मिठाई ले आ। रसीला ने साढ़े चार रुपए की मिठाई खरीदी और रमजान को ATHANNI लौटाकर समझा कि कर्ज उतर गया। तो साढ़े चार रुपए की मिठाई लाकर बाबू जगत सिंह को दे दी और जो बचे हुए आठ आने थे वो रमजान को देखकर वह कर्ज से मुक्त हो जाता है। बाबू जगत सिंह ने मिठाई देखी तो चौंक उठे, यह मिठाई पांच रुपए की है। पूछ रहे हैं वहां पर, क्या ये मिठाई पांच की है? हुजूर पांच की है। तो रसीला कहता है कि पांच की है।
रसीला का रंग उड़ गया, घबरा गया, यानी कि डर गया। बाबू जगत सिंह समझ गए, उसके चेहरे के हाव भाव को देखकर बाबू जगत सिंह समझ गए। उन्होंने रसीला से फिर पूछा कंफर्म करने के लिए। रसीला ने फिर वही दोहराया। उन्होंने रसीला के मुँह पर एक तमाचा, यानी कि थप्पड़ मार दी और कहा, चल मेरे साथ, जहाँ से लाया है, यानी कि जहाँ से तुम ये मिठाई लाए हो वहाँ चल। हुजूर, झूठ कहूँ तो। तो उसके बीच ही उसकी बात रुक जाती है। रसीला ने अभी अपनी बात पूरी भी न की थी, नहीं उसने बीच में ही रोक दिया कि इंजीनियर बाबू चिल्लाए, अभी सच और झूठ का पता चल जाएगा। अब सारी बात हलवाई यानी कि मिठाई बनाकर बेचने वाला, जैसे चित्र में देख रहे हैं दो व्यक्ति मिठाई बना रहे हैं, के सामने ही कहना, जहाँ से तुम मिठाई लेके आए थे तो उनके सामने ही सब कुछ कहना। अब कोई रास्ता न बचा था, रसीला के पास कोई रास्ता नहीं था। वह बोला, माई बाप गलती हो गई, यानी कि मेरे माँ बाप, माई का अर्थ माँ और बाप का अर्थ पिता, मुझसे गलती हो गई, इस बार माफ कर दें। इंजीनियर साहब की आँखों से आग बरसने लगी, यानी कि उन्हें बहुत गुस्सा आया और गुस्से में उन्होंने निर्दयता से, क्रूरता से या निष्ठुरता कहते हैं और अंग्रेजी में क्रुएलिटी से रसीला को खूब पीटा, यानी कि खूब रसीला को मारा। फिर घसीटते हुए, वहीं तक नहीं छोड़ा उन्होंने, उसको खींचते हुए पुलिस थाने यानी कि पुलिस स्टेशन ले गए। सिपाही के हाथ में पाँच का नोट रखते हुए बोले, मनवा लेना। देखिए, उसने खाली ATHANNI की चोरी की थी, लेकिन बाबू जगत सिंह पाँच रुपये सिपाही को देकर कहते हैं कि इसे मनवा लेना। लातों के भूत बातों से नहीं मानते हैं। इसका अर्थ है कि दुष्ट व्यक्ति पर समझाने बुझाने का प्रभाव नहीं पड़ता है, यानी कि उसे मार कर ही उसे सच बुलवाया जाता है। दूसरे दिन मुकदमा, मुकदमे का अर्थ है केस, शेख सलीमुद्दीन की कचहरी कोर्ट में पेश हुआ। पेश का अर्थ है अंग्रेजी में प्रेजेंट हुआ केस। रसीला ने तुरंत अपना अपराध स्वीकार कर लिया। सलीमुद्दीन के सामने तुरंत अपनी गलती मान ली रसीला ने। उसने कोई बहाना न बनाया। चाहता तो कह सकता था कि यह साजिश, साजिश का अर्थ है षड्यंत्र या चाल है, मैं नौकरी नहीं करना चाहता था, इसीलिए हलवाई से मिलकर मुझे फंसा रहे हैं। यानी कि बाबू जगत सिंह हलवाई से मिलकर मुझे फंसाने का उपाय किया है, षड्यंत्र रचा है, क्योंकि मैं उनके घर में नौकरी करना नहीं चाहता या उनके यहाँ नौकरी करना नहीं चाहता, तो इसीलिए वो मुझे फंसा रहे हैं। चाहते कह सकता था, लेकिन एक और अपराध गलती, अपराध करते गलती करने का साहस यानी कि हिम्मत वह न जुटा पाया। वो हिम्मत नहीं कर पाया कि मैं, मैं एक और झूठ बोल के मैं बच सकूँ, तो वो हिम्मत उसमें नहीं थी। उसकी आँखें खुल गई। आँखें खुलने का अर्थ है होश आना। हाथ जोड़कर बोला, हुजूर मेरा पहला अपराध है, ये मेरी पहली गलती है, मैंने यह कार्य पहली बार किया है, इस बार माफ कर दीजिए, फिर गलती न होगी। शेख साहब न्यायप्रिय आदमी थे। यहाँ पर व्यंग्य में कहा गया है, लेखक ने यहाँ पर व्यंग्य किया है कि शेख साहब न्यायप्रिय आदमी है। उन्होंने रसीला को छह महीने की सजा सुना दी, यानी कि दंड दे दिया छह महीने का, केवल ATHANNI के लिए, और रुमाल से मुँह पोंछा। दंड तो दे दिया, लेकिन उनके मन में ये लग रहा कि मैंने यहाँ पर गलत निर्णय किया है या गलत दंड सुनाया है।
शेख साहब के चेहरे पे बहुत पसीना छूट गया तो उसे उसे रुमाल से पहुँचा। यह वही रुमाल था जिसमें एक दिन पहले किसी ने हज़ार रुपए बाँध कर दिए थे। फैसला सुनकर रमज़ान की आँखों में खून उतर आया। आँखों में खून उतरने का अर्थ है बहुत क्रोध आना। और सोचने लगा, ये दुनिया न्याय नगरी नहीं, अंधेर नगरी है। इस दुनिया में न्याय नहीं होता है। यहाँ पर केवल अन्याय ही होता है। ये नगरी अन्यायों की नगरी है, इसलिए अंधेर नगरी कहा है। यहाँ पर भ्रष्टाचार होता है, अत्याचार होता है। चोरी पकड़ी गई तो अपराध हो गया। उसकी छोटी सी छोटी सी चोरी थी वो। बहुत कम चो, छोटी चोरी पकड़ी गई तो अपराध हो गया, यानी कि गलती हो गई। और असली अपराधी जो पकड़े नहीं जाते हैं बड़ी बड़ी कोठियों में बैठकर दोनों हाथों से धन बटोर रहे हैं, उन्हें कोई नहीं पकड़ता। देखिए, असली अपराधी जो है, लाखों रुपए की जो रिश्वत लेते हैं, वे बड़ी बड़ी कोठियों में, कोठियों करते बड़े बड़े बंगलों में, जैसे चित्र में आप देख रहे हैं, मैं बैठकर दोनों हाथों से, एक हाथ काफ़ी नहीं होता है तो धन बटोर रहे यानी कि पैसे ले रहे हैं लोगों से, उन्हें कोई नहीं पकड़ता। रमज़ान घर पहुँचा। एक दासी ने पूछा, क्या हुआ? रमज़ान ने कहा, छह महीने की कैद हुई है रसीला को। तो रमज़ान की बात सुनकर दासी ने कहा, अच्छा हुआ, वह इसी लायक था। यानी कि रमज़ान इसी के लायक था, रमज़ान इस दंड के पात्र था, यानी कि उसे तो दंड मिलना ही था। अब दासी की बात को सुनने के बाद में रमज़ान को बहुत गुस्सा आया और रमज़ान ने गुस्से से दासी को कहा, ये इंसाफ का अर्थ न्याय नहीं, अंधेर है, यानी कि अन्याय है। सिर्फ एक ATHANNI की ही तो बात थी, केवल ATHANNI की ही चोरी की थी उसने।
उसको चाहे तो माफ कर सकते थे, लेकिन वैसा हुआ नहीं। रात के समय जब हजार पाँच सौ के चोर नरम गद्दे पर, नरम गद्दों का अर्थ है सॉफ्ट बेड पर, मीठी नींद ले रहे थे, यानी कि एक और जो हजार, ये तो बहुत पुरानी बात है, आज तो लाखों करोड़ों रुपए के चोर, यानी कि जो रिश्वत लेते हैं, वो नरम गद्दों पर बड़े बड़े बंगलों में एसी के अंदर नींद लेते हैं। लेकिन रसीला जैसे ईमानदार केवल ATHANNI का चोर जेल की तंग, तंग करते बहुत ही छोटी, नैरो कहते हैं, बहुत ही स्मॉल कहते हैं अंग्रेजी में, जेल की तंग अंधेरी कोठरी में पछता रहा था। बच्चों, ये आज भी होता है। हमें जब भी किसी सरकारी अफसर से काम कराना हो तो उसे रिश्वत देनी पड़ती है। हमें अस्पताल में एक छोटे से इलाज के लिए हजारों रुपए डॉक्टर को या हॉस्पिटल को देने, देने पड़ते हैं। पुलिस स्टेशन में भी रिश्वत देनी पड़ती है। तो हर जगह आज भ्रष्टाचार फैला हुआ है। तो इस, ये कहानी भी उस भ्रष्टाचार को उजागर करने वाली कहानी है। तो इस कहानी में भी हमने अब तक पढ़ा है कि बाबू जगत सिंह भी रिश्वत लेते हैं, जिला मजिस्ट्रेट शेख साहब भी रिश्वत लेते हैं। तो बच्चों, इसी के साथ ये कहानी समाप्त होती है और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि ये कहानी आपको पूरी तरह से समझ में आ गई होगी। इसी के साथ आप सबको धन्यवाद।